हेलो दोस्तों दोस्तों जब भी हम कोई बड़े स्ट्रक्चर की बात करते हैं, जैसे ब्रिज है, आपका फ्लाईओवर है, आपका फुट ओवर ब्रिज है, या फिर कोई आपकी बड़ी बिल्डिंग है, तो उसमें दोस्तों क्या है ना, ज्यादातर डीप फाउंडेशन का यूज किया जाता है और डीप फाउंडेशन से आपका सबसे पहला ध्यान जाता है Pile Foundation की तरफ। तो दोस्तों जो भी Pile Foundation हम करवाते हैं तो उसमें क्या क्या चीजें ध्यान देने वाली होती है, मतलब कि एक पूरी चेकलिस्ट क्या होती है। आज के सेशन में हम देखने वाले हैं कि जो हमारी Pile Foundation होती है इसमें हम कौन कौन सी चीजें करनी चाहिए और कौन कौन सी चीजें हमें नहीं करनी चाहिए, पूरी चेकलिस्ट के बारे में देखेंगे। और construction साइट पर जब भी हम कोई Pile Foundation करवाते हैं तो उसमें क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं राहुल कोहली आपका स्वागत करता हूं reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त को जाया किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों स्टार्ट करते हैं construction से। दोस्तों जब भी हम कोई Pile Foundation करते हैं तो हमें एक चीज का जरूर ध्यान में रखना होता है, जो कि होती है हमारी वर्किंग ड्रॉइंग। दोस्तों वर्किंग ड्राइंग हमारी Pile Foundation पे जब भी हम काम करते हैं तो वर्किंग ड्राइंग से ही करनी होती है। और आप लोगों को एक बार ये जरूर पक्का कंफर्म कर लेना है कि आपकी जो वर्किंग ड्राइंग है वो पूरी अप्रूव्ड है या फिर चेक्ड है, हर सीनियर से वो ऑथराइज्ड है कि नहीं है, तभी जाके आपको Pile Foundation का काम कराना है। क्योंकि बहुत बार दोस्तों ऐसा होता है कि हर प्रोजेक्ट में क्या है ना, जितनी भी हमारे पास ड्राइंग्स होती है वो सारी क्या है ना बहुत बार रिवाइज होती है। तो ऐसा ना हो कि आपके पास कोई रिवाइज ड्राइंग आ जाए और आप उसको उसी से काम कराने लग जाए। आपके पास एक वर्किंग ड्राइंग होनी चाहिए जिसमें सबके अप्रूवल होने चाहिए और उसी ड्राइंग से दोस्तों आप लोग क्या कर सकते हैं, Pile Foundation का जितना भी काम है वो आगे कर सकते हैं। और दोस्तों ड्राइंग में एक चीज नोट करने वाली ये होती है कि जो भी आपके पास वर्किंग ड्राइंग आ रही है उस पर सबके अप्रूवल जरूर होने चाहिए, क्योंकि वर्किंग ड्राइंग में क्या है, आप अगर अप्रूवल नहीं होगा तो वो एक तरीके से स्ट्रक्चर फेल भी हो सकता है। तो आपको ये चीज जरूर ध्यान में रखनी है कि जो भी आपके पास ड्राइंग आए वो आपकी वर्किंग ड्राइंग होनी चाहिए और आपको चेक कर लेना है कि वो ड्राइंग अप्रूव्ड है कि नहीं है। अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। दोस्तों नेक्स्ट आता है आपका सर्वेइंग का। अगर आपके पास पूरी जितनी भी वर्किंग ड्राइंग है आपके पास अप्रूव्ड हो गई है तो उसके बाद दोस्तों सर्वेइंग का काम आएगा। तो सर्वेइंग में दोस्तों ये देखना पड़ेगा आपको कि जब भी हम कोई Pile Foundation करवा रहे हैं तो उसमें जो सर्वे की जो रिपोर्ट्स आती है, जो हमारा पहला आपका पाइल का लोकेशन है वो एक्यूरेट है कि नहीं है, क्योंकि जो आपका पाइल का एक्यूरेशन होगा उसी के ऊपर हमारा पियर भी कास्ट होता है। आप लोगों ने देखा ही होगा जब भी हम कोई Pile Foundation बिछाते हैं उसके ऊपर पाइल कैप लगाते हैं और उसके ऊपर आपका पियर आता है। चाहे आप मेट्रो ब्रिजेस में देखिए, चाहे आप फ्लाईओवर्स में देखिए, या तो आप किसी भी ब्रिज में देखिए, तो आपके पास यही स्ट्रक्चर सेम आपका मिलता है। जब भी आप कोई Pile Foundation करने जाते हैं तो आपके पास सर्वे की रिपोर्ट होनी चाहिए कि यहाँ पर इस लोकेशन पे हमारा पहली पाइल वहां पर लगाई जाएगी, मतलब एस्केवेट की जाएगी। तो आपके पास सर्वे की पूरी रिपोर्ट होनी चाहिए और पूरी लोकेशन के बारे में आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर हमारी पहली पाइल लगने वाली है। तो सर्वे की रिपोर्ट के आधार पर आप लोग वहां पर आगे काम कर सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों ड्राइंग से ही रिलेटेड एक चीज पे। जब भी हम कोई पाइल कंस्ट्रक्ट करवाने वाले होते हैं, चाहे आप साइट इंजीनियर हो चाहे सुपरवाइजर हो, तब आपको क्या देख लेना है, सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना है, जो भी ड्राइंग में डायमीटर दिया हुआ है, जो पाइल का डायमीटर है वो एक्यूरेट है कि नहीं है। क्योंकि बहुत बार क्या होता है, आपने ड्राइंग में कुछ और वहां पर मेंशन किया हुआ है और आपने ऑन साइट पर कुछ और एक्सकेवेट करवा दिया, क्योंकि ये क्या होता है आपका मिसकम्युनिकेशन की वजह से होता है। तो आप लोगों को दोस्तों एक बात का जरूर ध्यान में रखना है कि जब भी आप कोई ड्राइंग रीड करते हैं तो आप एक्यूरेसी के साथ रीड कीजिए, जो आपका पाइल का डायमीटर दिया हुआ है वही आपका वहां पर भी होना चाहिए, इस चीज में कोई भी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। तो एक चीज को आप हमेशा ध्यान में रखिएगा, जो भी वहां पर डायमीटर दिया हुआ है आपकी वर्किंग ड्राइंग में वही आपका सेम Pile Foundation में वहां लगना चाहिए। फिर आते हैं दोस्तों पाइल की लेंथ पे। दोस्तों पाइल की लेंथ आप लोगों को आपको ड्राइंग में मिल जाएगी और आपको अच्छे से कैलकुलेट करके वहां पे पाइल का एक्सकेवेशन करवाना है, जहां पर भी जो भी आपको वो रिक्वायर्ड डेप्थ दी गई है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पाइल की लेंथ आपको कुछ और वहां पर मेंशन हो जाए और एक्सकेवेट कुछ और हो जाए। तो आपको पाइल की लेंथ का बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है, क्योंकि उसमें क्या होता है दोस्तों, बहुत से ऊपर कट ऑफ लेवल भी होते हैं, इन चीज़ों में क्या है ना कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। तो आप अपने सीनियर से पूछ सकते हैं कि जो इसकी मैक्सिमम डेप्थ है मतलब कितनी रखनी है, जो आपका एनजीएल है वहां से आपको कितनी नीचे एक्सकेवेट करना है। तो ये सारी चीज आप लोगों को पता रहनी चाहिए ऑन साइट पर। और जितने भी Pile Foundation के लेवल्स हैं उनको आप लोगों को चेक जरूर करवा लेना है, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि Pile Foundation में लेवल्स ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो आप लोगों को सर्वेयर्स के हेल्प से या फिर आप साइट इंजीनियर हैं तो आप लोग दोनों मिलके आप वहां पर जितने भी लेवल्स हैं उन सबको एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा। फिर आते हैं दोस्तों ट्रीमी पाइप पे। जब भी हम कोई कास्टिंग करते हैं तो ट्रीमी पाइल आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो इस बात का जरूर ध्यान में रखिएगा, जो भी ट्रीमी पाइप का डाया है वो एक्यूरेट वहां पर होना चाहिए, जो भी आपको ड्राइंग में दिया गया है या फिर आपको स्पेसिफिकेशन वहां पर दी हुई है, तो आपको ट्रीमी पाइप का जो डाया है वो आपको एक बार चेक जरूर कर लेना है, क्योंकि इनमें क्या है ना बहुत ज्यादा गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि ये जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं इनमें ऊपर नीचे चलता रहता है। तो इस वजह से आप लोगों को पहले अपने सीनियर से कंसल्ट कर लेना है, उसके बाद ही ये सारा काम आप लोगों को करना है। जो भी आप ट्रीमी पाइप लगाते हैं तो इन सब का डाया आप लोगों को पहले ही चेकआउट कर लेना है। अब आते हैं दोस्तों बार बेंडिंग शेड्यूल की। आपका जो reinforcement का केज है वो आपका प्रॉपर बना हुआ होना चाहिए और उसमें आपका जो रिक्वायर्ड कवर ब्लॉक है वो लगा होना चाहिए। जैसे कि बहुत बार क्या है ना Pile Foundation में आपको 50 एम एम का कवर भी होता है और आपका 75 एम एम का भी कवर होता है। तो इन चीज़ों को आप हमेशा ध्यान में रखिएगा और ये सारी चीज़ें आपको ड्राइंग में भी मेंशन होती है। तो ड्राइंग में जो मेंशन है वही आप अपने reinforcement केज में वहां पर प्रोवाइड कीजिएगा, क्योंकि बहुत से केसेस में ऐसे होता है कि कॉन्ट्रैक्टर पैसा बचाने के चक्कर में reinforcement कम कर देता है या फिर कवर ब्लॉक का साइज कम कर देता है। तो ये इन चीज़ों से आप लोगों को बचना है, क्योंकि आपको एक्यूरेसी में अगर काम करवाना है तो आपको ड्राइंग के हिसाब से सारा काम करवाना होगा और पूरा वहां पर चेक करना होगा कि कहाँ पर कोई सरिया गायब तो नहीं है, कोई आपका कवर ब्लॉक तो कम नहीं लगा है। तो ये सारी चीजें आप लोगों को वहां पर ध्यान रखनी है। अब आते हैं दोस्तों कॉन्क्रीट की डिटेल पे। कॉन्क्रीट की डिटेल दोस्तों, जब भी हम कोई पोरिंग करते हैं किसी भी पाइल की, तो उसमें दोस्तों हम क्या करते हैं, अपना बैचिंग प्लांट से कॉन्क्रीट मंगाते हैं। तो आपको बैचिंग प्लांट की रिपोर्ट भी एक बार चेक कर लेनी है कि वहां पर आपने अगर मान लीजिए एम फोर्टी का कॉन्क्रीट मंगाया है, कहीं इससे कम का कोई कॉन्क्रीट तो नहीं आ गया, एम थर्टी फाइव तो नहीं आ गया, या फिर उससे ज़्यादा तो नहीं आ गया, ज़्यादा तो आता नहीं है, बट क्या है ना बहुत बार ऐसा होता है कि आपने चालीस का मंगाया और वो पैंतीस आ गया, तो आपको उसका एक बार रिपोर्ट चेक कर लेनी है ताकि आगे जाके फ्यूचर में कोई भी गड़बड़ी ना हो सके। तो कॉन्क्रीट का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, जब भी आप किसी भी बैचिंग प्लांट से आप कॉन्क्रीट मंगाते हैं तो आप लोगों को पहले वहाँ पर वो सारी चीज़ें चेक कर लेनी है कि आपका जो डिज़ाइन मिक्स है वो एक्यूरेट है कि नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों पाइल चिपिंग की। दोस्तों जब भी हम पाइल चिपिंग करते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत से लोग क्या करते हैं, जल्दीबाजी के चक्कर में मशीनरीज का भी यूज़ कर लेते हैं, जो कि मशीनरीज का यूज़ बहुत कम होता है हर साइट पे। ज़्यादातर जितनी भी पाइल चिपिंग होती है वो मैनुअली की जाती है, क्योंकि उस टाइम पर जब पाइल चिपिंग करते हैं जो उसका मटेरियल होता है वो थोड़ा लूज होता है, इस वजह से उसको हम क्या करते हैं मैनुअली ही करवाते हैं बहुत सी साइट पर, और बहुत सी साइट पर क्या मैकेनिकली भी करवा लेते हैं। तो इस चीज़ को दोस्तों आप अपने सीनियर से एक बार कंसल्ट कर लीजिएगा कि हमें जो पाइल चिपिंग है वो मैनुअली करवानी है या फिर मैकेनिकली करवानी है, तो आप उसी से आप पाइल चिपिंग करवा सकते हैं, या फिर मैन या तो मैनुअली या फिर आपका मैकेनिकली। अब बात करते हैं दोस्तों पाइल टेस्ट की। दोस्तों पाइल टेस्ट क्या है ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी construction साइट पर, अगर आप वहाँ पर Pile Foundation लगा रहे हैं। पाइल टेस्ट में दोस्तों क्या होगा, जो भी आपको वहाँ पर रिक्वायर्ड है, लोड टेस्ट है, पीआईटी टेस्ट है, जो भी आपको वहाँ पर टेस्ट दिया गया है आप लोगों को वहाँ पर टेस्ट कंडक्ट कराना है, क्योंकि इन्हीं टेस्ट के आधार पर हम आगे की जितनी भी प्रक्रिया है उसको हम चालू करेंगे। किसके आधार पर, जो भी आपके वहाँ पर टेस्ट की रिपोर्ट आ जाती है, जितनी भी पाइल की टेस्टिंग होगी उसी की रिपोर्ट पर आगे जाके काम होगा। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी मेंटेनेंस और रिकॉर्ड की। अगर हमने Pile Foundation वहां पर लगा दी है, पाइल कैप लगा दी है, तो इसका दोस्तों एक मेंटेनेंस पीरियड भी होता है, तो उसको भी हमें क्या है वहां पर शेड्यूल करना है, क्योंकि जो भी हमारे को वहां पर क्यूरिंग करनी है या फिर कुछ भी और काम करना है तो वो क्या है ना मेंटेनेंस के तौर पर वहां पर होता रहेगा, और इसकी प्रॉपर रिकॉर्ड वहां पर आप लोगों को रखना है, कब उसकी कास्टिंग हुई है, कब उसका पाइल चिपिंग हुई है और वहां पर कब कॉन्क्रीट पोर हुआ है, तो ये सारा आपको मेंटेनेंस वहां पर रिकॉर्ड में रखना है। तो ये सारी चेकलिस्ट आप लोगों को कोई भी Pile Foundation करवाने से पहले ध्यान में रखनी चाहिए। इससे भी बहुत अलग-अलग तरीके की चेकलिस्ट होती है जिसमें छोटी-छोटी चीज़ों का भी मेंशन होता है, वो मैं किसी और वीडियो में आपके लिए लेकर आ जाऊंगा। तो I hope दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Pile Foundation की जो चेकलिस्ट है वो कौन-कौन सी होती है, क्या-क्या उसमें ध्यान देने वाला होता है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे reinforce के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।